चलो बच्चों, आज के दिन हम लोग बात करेंगे फर्स्ट ईयर केमिस्ट्री के Numerical के बारे में। चैप्टर फोर के Numerical को हम डिस्कस कर रहे थे, Gases के Numerical हम लोग डिस्कस कर रहे थे। आज के दिन हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर डिस्कस करेंगे और क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर कहा जा रहा है compare the rate of diffusion of the following gases. हमारे पास बोलना हाइड्रोजन गैस और ड्यूट्रियम गैस है, इनके रेट ऑफ डिफ्यूजन को कंपेयर करना है। देखें, एक सिलेंडर के अंदर हाइड्रोजन गैस है और लेट्स से इसी सिलेंडर के अंदर है ड्यूट्रियम गैस। जब हाइड्रोजन गैस और ड्यूट्रियम गैस एक होल से बाहर निकलेंगे तो हमें बताना है कि किसकी स्पीड ज़्यादा होगी और किसकी स्पीड कम होगी, या रेट ऑफ डिफ्यूजन किसका ज़्यादा होगा और किसका रेट ऑफ डिफ्यूजन कम होगा। तो मैं बोल सकता हूँ rate of hydrogen gas versus rate of deuterium gas, ये मुकाबला है। अब हमें हाइड्रोजन गैस का मोलर मास बताना चाहिए। हाइड्रोजन गैस का मोलर मास होता है टू। अच्छा, ड्यूट्रियम गैस का मोलर मास जो होता है वो वैसे टू होता है, लेकिन टू से मल्टीप्लाई करके ऑब्वियसली हो जाएगा फोर। यहाँ पे लिख देते हैं A M U, A M U. अब बेटा हम लोग Numerical को सॉल्व करेंगे। Numerical को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है? हमारे पास फॉर्मूला होता है since R one upon R two equals to under root M two upon M one. अब हमारे पास आर वन की जगह पर आ जाएगा rate of diffusion of hydrogen gas और rate of diffusion of deuterium gas equals to यहाँ पे क्या आएगा अंडर रूट एम टू की जगह पे क्या आएगा एम टू की जगह पे बेटा यहाँ पर आप लिख देंगे, यहाँ पर ड्यूट्रियम आपने नीचे लिखा है तो यहाँ पर ड्यूट्रियम ऊपर लिखेंगे। ऑब्वियसली जहाँ जहाँ पे टू है, जहाँ जहाँ पे टू है आपने वहाँ पे डी टू डी टू लिख लिया, यानी कि गैस का नाम लिख लिया। और जहाँ पे वन वन है वहाँ पे आपने molecular mass of H two या rate of diffusion of H two लिख लिया। सही है। अब देखिए बेटा आपको करना क्या है, यहाँ पे सिर्फ वैल्यूज पुट करनी है और आंसर आ जाएगा। Rate of diffusion of hydrogen gas हमें फाइंड आउट करना है versus rate of diffusion of deuterium gas equals to under root molecular mass of deuterium gas हम लिख लेंगे फोर और नीचे डिवाइड है molecular mass of H two निकालेंगे वो आएगा टू। यहाँ पे आर एच टू की जगह पे आर एच टू और आर डी टू की जगह पे आप आर डी टू लिखेंगे। यहाँ पे फोर डिवाइडेड बाई टू करेंगे तो आंसर आएगा टू और यहाँ पे आंसर आ जाएगा वन पॉइंट फोर वन। अब हम इसको ऐसे लिखेंगे rate of hydrogen gas equals to one point four one और आर डी टू उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये कुछ इस तरह से लिखा जाएगा। बेटा इस वैल्यू की जो आपने आंसर निकाला है इसकी उस वक्त तो कोई वैल्यू नहीं है जब तक आप इसको इसको पढ़ के सही से नहीं लिखें। देखिए यहाँ पर राइट हैंड साइड में अगर वन से बड़ी वैल्यू आ रही है तो आप वर्ड यूज करेंगे फास्टर और आप इसको इस तरह से लिखेंगे rate of diffusion, rate of diffusion of hydrogen gas, rate of diffusion of hydrogen gas is one point four one times, one point four one times faster than, faster than किस चीज़ से, rate of diffusion of Rate of diffusion of deuterium gas, सही है, यानी बोलूँगा कि ड्यूट्रियम गैस जो है वो स्लोअर है और हाइड्रोजन गैस जो है वो फास्टर है। आइए बढ़ते हैं इसके सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट के अंदर बेटा कहा जा रहा है कि हीलियम और SO2 के दरमियान में rate of diffusion find out करना है। तो हम यहाँ पर बोलेंगे कि rate of diffusion of helium, इसका मुकाबला है rate of diffusion of sulphur dioxide से, और डब्ल्यू डब्ल्यू ई टन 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 देखते हैं कौन जीतता है। तो हम molecular mass of helium gas लिखेंगे 4 होता है, और यहाँ पे molecular mass of SO2 gas निकालेंगे, सल्फर का होता है 32 प्लस ऑक्सीजन का होता है 16, 16 टू 32, 32 प्लस 32 हो जाएगा 64। यहाँ पे हम फॉर्मूला यूज करेंगे since R one upon R two equals to under root M two upon M one. यहाँ पे आर वन की जगह पे हम पुट करेंगे हीलियम और यहाँ पे are to की जगह पे पुट करेंगे R S O two equals to under root molecular mass of S O two को डिवाइड कर देंगे मॉलिक्यूलर मास ऑफ हीलियम से। तो बेटा ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर ज़रा दिखाता हूँ आपको। Rate of diffusion of helium अपनी जगह पर है और rate of diffusion of S O two gas भी अपनी जगह पर है। Molecular mass of S O two की जगह पर आएगा 64 और मॉलिक्यूलर मास ऑफ हीलियम की जगह पर आप पुट कर देंगे कितना, 4। तो ये क्या हो जाएगा, फोर वन फोर, फोर फोर दा सिक्सटीन। तो यहाँ पर आ जाएगा rate of diffusion of helium divided by rate of diffusion of S O two equals to sixteen का रूट निकाल लेंगे बेटा तो आ जाएगा 4। जहाँ तक मुझे लगता है ये 4 ही आएगा। तो आपने क्या करना है, rate of diffusion of helium को यहाँ पे ऐसे ही रखना है और आर एस ओ टू को उधर ले आके मल्टीप्लाई कर देना है, तो ये हो जाएगा फोर आर एस ओ टू। तो यहाँ पर मैं क्या बोलूँगा कि यहाँ पर rate of diffusion of helium, rate of diffusion बहुत बड़ा वर्ड है तो मैं इसलिए इसकी जगह पर लिख रहा हूँ R O D, rate of diffusion of helium is कितना, 4 टाइम्स फास्टर, फास्टर है ये किस चीज़ से, faster than, faster than, uh, rate of diffusion of sulphur dioxide gas. अब बेटा इसका थर्ड पार्ट आप खुद से सॉल्व करेंगे। थर्ड पार्ट क्या है, हमारे पास लिखा हुआ है एस एफ सिक्स और S F six and S O two. तो एस ओ टू का तो मैं मोलर मास निकाल भी चुका हूँ। सल्फर का आपको 32 पता है, फ्लोरीन का आपको पता है 19 होता है और ऑक्सीजन का जो होता है वो 16 होता है। अब आप खुद से सॉल्व करेंगे बेटा और इसका आंसर कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिए जब तक के लिए। और ये जो लाल बटन है इस पर तुम कुछ भी खींच के मारो ये दब जाना चाहिए, सही है। ओके, अल्लाह हाफिज़। और हाँ यार, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट, कमेंट वगैरह ये सब कर दो ना यार प्लीज़। ओके, अल्लाह हाफिज़।